हेलो फ्रेंड, आज हम बनाएंगे Kale jamun और ये बहुत ही फेमस स्वीट है Kala jamun. तो ये हमने दो के जी गाय का फीका मावा लिया है और इसे आप चाहे उल्टे जारे से घिस लें या सीधे से, लेकिन हम इसमें दो किलो मावा का बना रहे हैं। आप चाहें तो एक किलो मावा का भी बना सकते हैं। जैसे कि हम दो किलो मावे में छः सौ ग्राम मैदा डाल रहे हैं तो आप एक किलो मावा में तीन सौ ग्राम डाल सकते हैं, सेम ही है। लेकिन हम दुकान के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं। तो ये हमने दो किलो परफेक्ट मावा लिया है। मावा बहुत ही अच्छा है। आप मावा घर पे भी बना सकते हैं या डेयरी पे, डेयरी से भी ले सकते हैं। और हम आपको एक नई टेक्निकल से Kale jamun बनाना बता रहे हैं, क्योंकि हम इसमें पाउडर भी इस्तेमाल करते हैं। तो ये हमारा मावा कंप्लीट हो गया है। और कभी भी कोई भी रेसिपी का अगर वीडियो देखें, आपको लग रहा है वो वीडियो सही है तो ही देखें। अगर आपको लग रहा है कि ये फेक वीडियो है तो उसको ना देखें, उसे देख के ना बनाएं। ये हमारा जो gulab jamun का पाउडर आता है, स्टैंड आता है gulab jamun स्टैंड, वही है। ये हमने दो किलो मावा में, आप ध्यान से सुनना, दो किलो मावा में चार सौ ग्राम पाउडर डालना है हमें। अगर आप एक किलो मावा का बनाएं तो दो सौ ग्राम पाउडर डालना है। और ये हमने छः सौ ग्राम मैदा यानी कि फाइन फ्लोर लिया है, चार सौ ग्राम इंस्टेंट पाउडर जामुन का और छः सौ ग्राम मैदा। ये देखिए हमने नीचे लिख के भी दिया है। और उसके बाद हमने इलायची पाउडर डाला है और ये हमने ग्रीन कलर डाला है। आप चाहें तो गुलाब कलर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि पिंक कलर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हमने ये ग्रीन कलर इस्तेमाल किया है। और ये हम आपको बता रहे हैं Tata soda है, लेकिन इसको हम कागज़ में वजन करके डालेंगे। तो ये हमने छः ग्राम Tata soda लिया है वजन करके, और उसके बाद हमने दस ग्राम baking powder लिया है। अब आप सोच रहे होंगे कि आपने सोडा और baking powder दोनों क्यों डाला है। देखिए, सोडा से कोई भी चीज़ हम ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो फट जाती है, और baking powder है ना, उसे मेंटेनेंस करता है, यानी कि फटने नहीं देता है। baking powder से फूलता है, यानी कि हमारा जो Kala jamun बनेगा वो एकदम स्पंज बनेगा, लेकिन फटेगा नहीं। और हमने साथ में इसमें इंस्टेंट पाउडर भी लिया है, तो उसमें भी सब पहले से ही कंप्लीट आता है। तो ये हमारे जामुन और भी अच्छे से फूलेंगे। और हमने पानी तो हिसाब से ही डालना है, लेकिन मेरे हिसाब से अगर आप देखें कभी आपका खवा नरम भी रहता है और कभी कड़क भी रहता है, तो पानी आपको हिसाब से ही लेना है। यानी कि मैं टोटल आपको पत, पानी बताऊं तो इसमें सात सौ आठ सौ ग्राम पानी लग जाएगा। और ये हमने चीनी डाली है, यानी कि शुगर, ये हमने सौ सौ ग्राम जितनी चीनी डाली है। और हमने आपको पानी भी बता दिया है आठ सौ ग्राम जितना, सात सौ ग्राम जितना लगेगा, लेकिन बाद में आप चाहें तो पानी का छींटा मार सकते हैं, लेकिन पहले आप पानी ज़्यादा ना डालें।
और इसे अच्छे से बहुत ही प्यार से मिक्स करें, क्योंकि आप जितना प्यार से और दिल से बनाएंगे उतने ही हमारी कोई भी रेसिपी में मिठास और टेस्ट आता है। तो हम Kale jamun बना रहे हैं और ये बहुत ही अच्छा स्वीट है, इंडियन स्वीट है। तो हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और यहाँ पे आपको एक बात और ध्यान रखना है, इसको आप जितना अच्छा मिक्स करेंगे उतना ही हमारे जामुन एकदम परफेक्ट बनेंगे, बेहतरीन बनेंगे। क्योंकि इसमें इंस्टेंट पाउडर भी डाला है हमने, आप समझ रहे हैं ना, जो जामुन का पाउडर आता है ना रेडीमेड, वो पाउडर भी हमने इसमें डाला है। 400 ग्राम, 2 केजी मावा में 400 ग्राम पाउडर डाला है। और 1 केजी मावा का अगर आप Kale jamun बनाते हैं तो उसमें 200 ग्राम ऐड करें, बहुत ही परफेक्ट हमारे जामुन बनते हैं। यहाँ पे हमने वीडियो को फटाफट स्पीड करके आपको बता दिया है कि मालिश बहुत ही अच्छे से करना है। और ये हमारी मल्ली लग के तैयार हो गई है। तो हम इसको जब तक गर्मी है तो फ्रिज में रख देते हैं, अगर सर्दी है तो कोई बात नहीं है। हम इसको जब तक फ्रिज में रख रहे हैं तब तक chasni बना ले रहे हैं। और chasni के लिए हमें चाहिए 8 से 9 किलो शक्कर, क्योंकि भैया इसमें पाउडर भी है तो हमारी जामुन की क्वांटिटी बहुत ही ज़्यादा बनेगी। यानी कि अगर आप वज़न की बात करें तो ये हमने 2 किलो खोए का बनाया है तो 10 से 12 किलो बनेगा, इसलिए हमें शक्कर ज़्यादा लेना है, 8 से 9 किलो। और उसमें हमें पानी डालना है और इसमें हमें टोटल पानी डालना है 5 लीटर। 5 लीटर पानी डालने के बाद आपकी परफेक्ट chasni बन जाएगी। आपको पतला या तार वाला कुछ भी देखने की ज़रूरत नहीं रहेगी। यानी कि 8 से 9 किलो शक्कर में आपको 5 किलो पानी डालना ही है, 5 लीटर सॉरी, क्योंकि लीटर में किलो नहीं आता ना। और अगर आपकी शक्कर काली है, अगर आप chasni को साफ़ करना चाहते हैं तो दूध भी डाल दें उसमें। और दूध आपको कब डालना है, जब हमारी चीनी गल जाए उसके बाद आप दूध डाल दें। और दूध डालने के बाद आपको ज़्यादा हिलाना नहीं है। और आप अब गैस को भी स्लो कर दें तो हमारा अच्छे से इसके ऊपर लदोई यानी कि महल आ जाएगा। देखिए कितना सारा शक्कर में जो भी महल रहता है, कचरा रहता है, वो दूध से पूरा ऊपर आ जाता है। तो हम इसे झारे से एकदम आराम से निकाल देंगे। तो ये यहाँ पे हमारी chasni jamun की कंप्लीट हो गई है। थोड़ा सा गैस बढ़ा के और हम इसका महल निकाल देंगे। और ये chasni रेडी हो गई है। और इधर हम एक कढ़ाई में तेल गरम करने को रख देते हैं। ये देखिए chasni भी कंप्लीट और तेल भी हमारा कंप्लीट। अब हमने इसको फ्रिज में से निकाल के अच्छे से और मालिश कर लेंगे।
और ये काफ़ी ज़्यादा फूलेगा, तो आप छोटे-छोटे गोले तोड़ लें, ज़्यादा बड़े ना तोड़ें। तो आपको पंद्रह ग्राम का गोला तोड़ना है अगर आप काफ़ी बड़ा पीस चाहते हैं तो। अगर छोटा चाहते हैं तो दस ग्राम जितना गोला तोड़ें। जो कट के तोड़ने हैं तो दस दस ग्राम के, लेकिन हमारी दुकान पे जो, जो हम बनाते हैं बड़ी साइज़ का, तो हमने ये पंद्रह पंद्रह ग्राम के गोले तोड़े हैं। हम आपको एकदम हम एकदम परफेक्ट रेसिपी बताते हैं, हम कोई भी सीक्रेट रखते नहीं हैं और हम नहीं चाहते कि भैया आप उल्टा सीधा बनाओ माल गड़बड़ हो जाए, तो हम एकदम क्लियर आपको बताते हैं। और गोल करते समय आपको ध्यान रखना है, ये ऐसे स्क्रैच बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, उससे हमारे Kale jamun खुल जाएंगे। तो इसे बहुत ही अच्छे से गोल करें, एकदम पॉश फिनिशिंग के साथ। ये देखिए इस तरह से गोल करें, क्योंकि भाई आप सफ़ेद छेना या रसगुल्ले कैसे भी गोल करें, लेकिन ये Kale jamun या gulab jamun बहुत ही अच्छे से गोल करना पड़ता है, तो एकदम फिनिशिंग के साथ गोल करें। और हमने आपको अभी साइज़ भी बताया है, तो ये साइज़ के हम आपको बताएंगे कितने बड़े हमारा Kala jamun बनेगा। बहुत ही ये फूलता है, बहुत ही स्पंज बनेगा। और हम अपनी रेसिपी में कोई भी सीक्रेट नहीं रखते हैं, जो भी हम आप डालते हैं वही आपको बताते हैं, क्योंकि हमारा लक्ष्य है सभी सीखें और सभी बनाएं, एक कदम आगे बढ़ाएं। क्योंकि हमने देखा है बहुत से लोग फेक वीडियो डाल देते हैं, उल्टा सीधा बताते हैं, बताते कुछ और हैं और दिखाते कुछ और हैं। तो ऐसा नहीं है भाई, हम जो भी डालते हैं वही आपको बताते हैं, अन्यथा हम वीडियो डालते नहीं हैं। और लॉकडाउन की वजह से हम ज़्यादा भी वीडियो नहीं डाल पा रहे हैं, क्योंकि अभी इतना माल बन रहा ही नहीं है ना। और ये तेल में आपको मैं अपनी बता रहा हूँ, तो मैं फास्ट तेल में डालता हूँ, क्योंकि ये Kala jamun है, हमारा gulab jamun तो है नहीं है। gulab jamun को हम एकदम स्लो ताप वाले तेल में डालते हैं, यानी कि एकदम नॉर्मल में। लेकिन ये Kala jamun है, अगर हम धीरे धीरे इसको सेकेंगे और काला करेंगे तो जो इसकी ऊपर की जो चमड़ी रहती है भैया, परत, वो इतना कड़क हो जाएगा कि अंदर तक चाशनी नहीं जाएंगी, तो आपका Kala jamun फेल हो जाएगा। तो कभी भी आप Kale jamun को फास्ट तेल में ही डालें। ये मेरा सीक्रेट मैं आपको बता रहा हूँ कि Kale jamun को कभी भी आप फास्ट ही तेल में डालें, उससे तो ना ही खुलने का डर रहेगा ना कोई, और ये कच्चा भी नहीं रहेगा, क्योंकि आपको कलर काला करना रहता है तो कच्चा रहने का तो सवाल ही नहीं बनता है। और आप इसमें सोडा baking powder अच्छे से डालेंगे और फूलेगा भी अच्छा, तो कच्चा वैसे भी नहीं रहेगा।
फास्ट तेल में डालने से क्या होता है, हमारी जो ऊपर की जो चमड़ी जो काली होंगी वो एकदम जल्दी में हो जाएँगी, यानी कि अंदर तक ज़्यादा टाइट चमड़ी नहीं होंगी, तो ये बहुत ही सॉफ्ट रहेगा। तो बहुत सी जगह मैंने देखा है कि बहुत से लोग जला देते हैं तो आधा जामुन तो जल जाता है, नीचे का अंदर रहता है तो वो कड़क रहता है। तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि इसे फास्ट तेल में ही डालें। और मैं गारंटी से बोल रहा हूँ कि आपके Kale jamun एकदम बेस्ट क्वालिटी के बनेंगे। अगर जिस तरह से मैंने बनाया है उसी तरह से आप बनाएंगे तो बहुत ही बेस्ट क्वालिटी के आपके Kale jamun बनेंगे, बहुत ही सॉफ्ट और नरम, और ये फूटेंगे भी नहीं, ऐसा नहीं कि चूरा होगा, नहीं, बहुत ही ज़बरदस्त आपके Kale jamun बनेंगे। और इसे आप चलाते रहें, ऐसा ना सोचे कि हमने बहुत ही फास्ट तेल में डाल दिया है तो कच्चे रह जाएंगे, नहीं, मैं आपको दूसरा गान भी बताऊंगा, इसी इतने ही गर्म तेल में डालना है आपको। अब भैया आपको बताने के चक्कर में मैं अपने माल तो नहीं ख़राब कर सकता ना, तो आप सोच रहे होंगे कि गलती से डल गया, नहीं भैया, आपको एकदम फास्ट तेल में डालना है। ये हमारा Kale jamun का कलर कंप्लीट हो गया है, क्योंकि हमने वीडियो बीच में स्किप कर दिया था, क्योंकि बहुत बड़ा वीडियो हो जाता है ना। और आप पाक भी देखो अभी कितना है, और ये भी आपको देखना है कि ये हमारे Kale jamun कितना चाशनी खींचेंगे। जब मैं निकालूंगा तब आप देख सकते हैं। और अभी इसका साइज़ भी आपको दिख रहा होगा, लेकिन इसे 10 मिनट के बाद आप देखेंगे तो बहुत ही डबल हो जाएगा। हाँ, और एक और सीक्रेट मैं आपको बताऊं कि कभी भी चाशनी में जामुन या Kale jamun डालते समय तुरंत आपको झारे से हिलाना नहीं है। अगर आप तुरंत हिला दोगे तो हमारे इसमें दब जाता है, ये पिचक जाते हैं, आँख से मार जाते हैं, तो वो गलती आपको कभी करना नहीं है। तो एक या दो मिनट के बाद ही आप झारे से इसे हिलाएं। अगर आप तुरंत डाल के तुरंत ऐसे झारे से हिलाओगे तो ये हमारे जामुन आँख मार जाएंगे, यानी कि एक साइड से पिचक जाएंगे और पिचकने से कड़क हो जाते हैं। अब इसको जब तक पड़ा रहने देंगे, जब तक मैं दूसरा गान भी, ये देखो, ये भी मैंने बहुत ही फास्ट तेल में डाला है। ये देखो, है ना, बहुत ही फास्ट तेल में डाला है। यानी कि इतना भी फास्ट में नहीं डालना है कि आप डालते डालते जैसे ही आप जामुन डालें कि जल जाए, नहीं। फास्ट यानी कि जैसे कि आप कुछ भी शंकरपाड़े वगैरह तलते हो तो उस तरह का फास्ट तेल होना चाहिए।
ये देखिए इसने हमारा अच्छे से चाशनी, ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट जामुन हो गए हैं। और आप चाशनी पे ध्यान देखिए कितनी चाशनी हमारी कम हो जाएगी, आपको घटना दिख रहा होगा। बहुत ही ये स्पंज जामुन बनता है और इसका कारण है कि मावा और इंस्टेंट पाउडर दोनों को मिला के टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और खाली इंस्टेंट पाउडर के में टेस्ट नहीं आता भैया। ये देखिए कितना चाशनी खींच लिया। थोड़ा सा हम चाशनी भी उसमें डाल देंगे क्योंकि हमने जामुन निकाला तो उसमें बिल्कुल चाशनी नहीं था ना। ये देखिए बहुत गर्म है इसलिए अभी तक चाशनी पूरा अंदर तक गया नहीं है। मैं आपको दूसरा गान भी बना के और सुबह बताऊंगा। अभी हम नाइट में बना रहे हैं जामुन, बहुत गर्म है। ये हमारा दूसरा घान ये भी कंप्लीट हो गया और इसको भी हम चाशनी में छोड़ देंगे। और चाशनी में छोड़ने के बाद एक या दो मिनट के बाद ही आप झारी से घुमाएं। और ये हमारे Kale jamun की रेसिपी कंप्लीट हो गई है। तो प्लीज़ दोस्तों अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करना ना भूलें, क्योंकि हम बहुत ही मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाते हैं। ये देखिए हमने मॉर्निंग में, ये आप देखिए कोई भी इसमें गांठ नहीं होंगी और कहीं भी सूखा नहीं होगा, हर तरफ।